प्रदेश में भाजपा सरकार को तीन साल हो गए हैं। विपक्ष सरकार के कार्यकलापों से खुश नहीं है। कांग्रेस विधायक विक्रमादित्य सिंह ने सरकार के कार्यकाल को असफल बताया है और जश्न के बजाय पांच उपलब्धियां बताने को कहा है। कांग्रेस विधायक विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि ढाई साल में सरकार विकास का एक भी काम नहीं कर पाई है। सरकार की प्रशासन पर पकड़ नहीं है, जिसका भुगतान प्रदेश की जनता को करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि अटल टनल सोनिया गांधी की सोच थी, जिस तरीके से टनल को राजनीति का अखाड़ा बनाया गया है, भाजपा टनल के माध्यम से सस्ती लोकप्रियता हासिल करने की कोशिश कर रही है। सरकार के पास एक भी उपलब्धि गिनाने को नहीं है। मंडी में एयरपोर्ट का काम ठंडे बस्ते में चला गया है। इन्वेस्टर मीट बेनतीजा रही, धरातल पर कुछ नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि सरकार की कथनी और करनी में फर्क है। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि हिमाचल विश्वविद्यालय आरएसएस का अखाड़ा बन गया है। यूनिवर्सिटी के अंदर अयोग्य लोगों को भर्ती किया जा रहा है, जिससे शिक्षा का स्तर गिर रहा है। छात्रों पर डंडे बरसाए जा रहे हैं। एबीवीपी के छात्र भी उनसे संपर्क कर रहे हैं और उनकी मांगों को विश्वविद्यालय प्रशासन के आगे उठाने की मांग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वे विश्वविद्यालय जाकर स्वयं कुलपति के समक्ष छात्रों की मांगों को रखेंगे। पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।